जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं गणित का वायरल पेपर। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी class 10th में हैं और 16 फरवरी को अगर आप लोग पेपर देने वाले हैं, आपका एग्जाम अगर फर्स्ट शिफ्ट में हो या सेकंड शिफ्ट में, कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्वेश्चन आपका यहीं से रहेगा, क्वेश्चन नंबर आगे पीछे करके दिया रहता है। तो जो स्टूडेंट अभी तक गणित में कुछ भी नहीं पढ़े हैं, आपके सामने वही पेपर वही क्वेश्चन है, ठीक है, जो आपसे 16 फरवरी को पूछा जाएगा। गणित से डरने वाले स्टूडेंट मेरे पास आ जाइए, जितना भी क्वेश्चन है यहाँ से करके जाइए। क्वेश्चन भी लेकर आए हैं, इसका आंसर भी लेकर आए हैं, पेपर भी आपके सामने है, केवल आपको पढ़ना है। समय दोस्तों कम नहीं बल्कि काफी कम समय है और इस कम समय में भी आप लोग पढ़कर अच्छा नंबर ला सकते हैं। और हम आपको बता दें, अच्छा नंबर नहीं बल्कि 90 प्लस नंबर ला सकते हैं, ठीक है ना, गणित में, क्योंकि पेपर्स और क्वेश्चन आपके सामने है तो कहीं ना कहीं आप लोग आराम से करके आइएगा। पिछले वाले वीडियो में हम जो है ना क्वेश्चन नंबर 31 में आपको बताए थे ग्राफ कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो इसमें हम आपको डब्बा बना दिए थे, ठीक है, और हम आपको बताए थे कि ग्राफ का जो है ना अलग से हम वीडियो बनाएंगे। तो आज हम आप लोगों को बताएंगे कि ग्राफ जो 5 नंबर का आपसे पूछा जाता है, ये 5 नंबर तो काफी बड़ा अंक है और ये 5 नंबर आप लोग जो है ना फ्री में लेकर आइएगा। ग्राफ बनाना काफी आसान होता है और आप लोग को आसान तरीके से आज हम आपको समझाएंगे, ठीक है। तो आइए हम इस ग्राफ को बनाना सीखेंगे और कॉपी लेते हैं, सारा चीज आपको फिर बताते हैं। दोस्तों हम आपको बता दें कि ग्राफ में आपको सबसे पहले दो समीकरण दिया रहता है, ठीक है। पहले ये दोनों समीकरण को सॉल्व करेंगे, फिर आपको ग्राफ कॉपी दिया जाएगा एग्जाम में, ठीक है। एग्जामिनर आपको कॉपी देंगे और वहां पर आपको ग्राफ बनाना है, ठीक है। तो पहले जो दो समीकरण है, पहले आइए इसको सॉल्व करते हैं, डब्बा बनाते हैं काफी आसान तरीके से, और फिर आप लोग को आगे बताएंगे ग्राफ कैसे बनाया जाता है। दोस्तों आपके सामने ये जो है ना दो समीकरण दिया गया था। एक समीकरण है x minus Y बराबर एक, दूसरा समीकरण है टू एक्स प्लस वाई बराबर आठ। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आपको वहां पर पेन से नहीं बनाना है, किससे बनाना है, आपको अपने साथ में ज्योमेट्री बॉक्स ले जाना है और वहां पर पेंसिल, ठीक है, और वहां पर जो है आपका स्केल, स्केल की सहायता से आपको बनाना है। पेंसिल का यूज करना है, ना कि पेन का। पेन चलाना ही नहीं है ग्राफ में, नहीं तो 5 नंबर नहीं मिलेगा, ठीक है। हो सकता है 5 नंबर का है, 2 नंबर दे दे, और ये कोई बड़ी बात नहीं है, दे भी सकता है। तो आपको ज्योमेट्री बॉक्स ले जाना है, साथ में आपको स्केल ले जाना है और वहां पर बनाना है। तो सबसे पहले जो दो समीकरण दिया गया है, इस दोनों समीकरण को पहले हम लिखते हैं और बनाते हैं, उसके बाद हम आपको बताएंगे ग्राफ कैसे बनाया जाता है। अगर ये समीकरण समझ गए तो फिर ग्राफ बनाना काफी आसान है, यहीं पर स्टूडेंट फंस जाते हैं, ठीक है ना। देखिए सबसे पहले जो समीकरण एक है, तो समीकरण एक से सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो लिखना है समीकरण, समीकरण एक से, ठीक है, समीकरण एक से। समीकरण एक आपका जो है, अगर यहां से हम x बराबर निकाले तो x बराबर आपका क्या हो जाएगा एक, और ये जो माइनस का y है ना, इस साइड आ जाएगा आपका प्लस का y हो जाएगा, ये आपका हो गया। अब नीचे से आपको क्या करना है, एक डब्बा तैयार करना है। क्या करना है, एक डब्बा इस तरह से तैयार करना है, ठीक है, और इसमें x और y का मान भरना है, ठीक है। चलिए इस तरह से हम आपको बता देते हैं और इसी तरह से आप लोग लिख कर आइएगा, 5 में 5 नंबर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको x लिखना है, यहाँ पर आपको y लिखना है, ठीक है।
देखिए, अगर यहाँ पर y का मान अपने मन से ऐसा बड़ा नंबर नहीं लेना है, अगर छोटा अगर लेते हैं, अगर छोटा मान माने, मानिएगा तो आपका रिजल्ट भी छोटा ही, अगर y का मान छोटा लीजिएगा तो x का मान भी छोटा ही आएगा। तो हम जीरो से शुरू करते हैं। अगर y का मान हम जीरो लेते हैं तो एक प्लस जीरो करेंगे तो x बराबर कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए y का मान हम दो लेते हैं तो y का मान दो लेंगे तो x का मान क्या हो जाएगा, आप एक भी ले सकते थे, ठीक है, हम दो ले लिए हैं, कोई बात नहीं है। तो y का मान अगर दो लेते हैं तो आपका x का मान हो जाएगा दो और एक कितना, तीन। तो पहला समीकरण सॉल्व हो गया। उसी तरह से आपको फिर से करना है समीकरण दो से, ठीक है, क्या करना है, समीकरण समीकरण दो से आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो समीकरण दो क्या है, ध्यान दीजिए, यहां से अगर हम टू एक्स बराबर निकालें तो ये हो जाएगा आठ और प्लस का y बराबर के उस साइड लेकर जाएंगे माइनस का y। तो यहां से अगर हम x बराबर निकालें तो आपका क्या हो जाएगा, आठ माइनस वाई और बट्टे आपका कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। आप क्या कीजिए, फिर से एक बॉक्स बना लीजिए यहाँ पर, ठीक है, दायां साइड में बॉक्स बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको कॉपी दिया जाएगा, ग्राफ कॉपी भी दिया जाएगा एग्जाम में, और वहां पर आपको बनाना है। ध्यान रहे दोस्तों, आपको ज्योमेट्री बॉक्स लेकर ही जाना है, ठीक है। यहाँ पर x लिख दीजिए, यहाँ पर y लिख दीजिए। देखिए, अगर भाग देने वाला जब भी आएगा ग्राफ तो आपको ऐसा अंक ऊपर में मानना है जिससे कि नीचे वाला से पूरा पूरा कट जाए, ठीक है। तो देखिए, अगर y का मान अगर हम मान लीजिए जीरो लेते हैं तो y का मान अगर जीरो लेंगे तो आठ में से जीरो को माइनस करेंगे तो आठ होगा, आठ में दो से भाग लगाएंगे पूरा पूरा लग जाएगा और चार बार में कट भी जाएगा, ठीक है, तो हो गया। उसके बाद देखिए y का मान हम दो लेंगे, कहिएगा एक क्यों नहीं, क्योंकि एक लेने के बाद आठ में से एक को माइनस करेंगे सात हो जाएगा, सात में दो से भाग देंगे तो पूरा पूरा नहीं कटेगा। तो हम क्या करते हैं, y का मान दो लेते हैं। तो y का मान अगर दो लेंगे तो देखिए आठ में से दो को माइनस करेंगे छह हो जाएगा, छह में दो से भाग देंगे तो आपका तीन हो जाएगा। आपका ये दोनों डब्बा तैयार है। जैसे ही ये डब्बा तैयार हो गया तो आपको चलना है ग्राफ कॉपी पर, ठीक है। अब देखिए आपके सामने दोस्तों ग्राफ कॉपी ये रहा, ठीक है। अब इस ग्राफ कॉपी पर आपको सॉल्व करना है, कैसे करना है ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले ग्राफ कॉपी में आपको दो लकीर इधर से और इधर से खींच लेना है अपने हिसाब से, ठीक है। और उसमें ध्यान देना है कि जो दो डब्बा बना है इसमें दोनों डब्बा में सबसे बड़ी संख्या क्या है, तो सबसे बड़ी संख्या क्या है, चार है दोनों डब्बा में। तो आपको ग्राफ में जो लकीर खींचना है आपको चार तक ही खींचना है, पांच तक भी खींच सकते हैं लेकिन ज्यादा बड़ा नहीं लेना है, ठीक है। ये आपको पेंसिल से बनाना है, ना कि पेन से, पेन यूज करना ही नहीं है इसमें, ठीक है। आपको किस चीज से बनाना है, पेन, ये पेंसिल से, ठीक है ना, पेन नहीं चलाना है। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पर देखिए ये आपका जो है x है, यानी ये प्लस वाला, इधर आपका हो गया x डैश माइनस वाला, ये आपका हो गया y ऊपर प्लस वाला, नीचे आपका हो गया माइनस वाला। ध्यान दीजिए नीचे जो y डैश है इसका मतलब हो गया ये माइनस वाला है। यहाँ पर हम लिख भी दिए हैं, देखिए जो प्लस वाला है उसको प्लस में लिखे हैं, जो माइनस वाला है वो माइनस में लिखे हैं। और ध्यान दीजिएगा आपको जीरो से स्टार्ट करना है, यहाँ से एक दो तीन चार पांच छह, फिर एक दो तीन चार पांच छह, माइनस में एक, माइनस में दो, माइनस में तीन, माइनस में चार, माइनस में पांच, माइनस में छह, क्योंकि इधर माइनस वाला है, नीचे भी आपका y minus वाला है तो आपको माइनस में लिख देना है, ठीक है। अब आइए, अब आपके सामने जो समीकरण दिया गया है, पहला क्या है, देखिए पहले हम समीकरण पर चलते हैं, ठीक है। जो दो डब्बा बना है, इस डब्बा से मतलब है x का मान कितना है एक और y का मान है जीरो। ध्यान रखिएगा, x का मान कितना है एक, y का मान जीरो। तो यहाँ पर हम देखेंगे x का मान एक कहाँ है, यहाँ पर, ठीक है, x का मान एक यहाँ पर और y का मान कितना है, y का मान है जीरो, तो इसमें y का मान जीरो आपका क्या हो जाएगा, यहीं पर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से ग्राफ बन गया, ठीक है, y का मान जीरो, जीरो तो दोनों के लिए है, x y दोनों के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए x का मान कितना है तीन, y का मान है दो, x का मान लेंगे तीन और y का मान दो कहाँ लेंगे, तो y का मान दो लेना है, प्लस में ऊपर जाना है, ठीक है। तो ऊपर देखिए दो किसके सामने में है, यहाँ पर तीन के सामने में आ गया, तो आपको यहाँ पर रंग देना है, ठीक है, ये आपका हो गया, ठीक ना। तो पहला वाला डब्बा तैयार है। अब आपको स्केल के सहायता से आपको क्या करना है, इसको मिलाना है, ठीक है। और इस तरह से मिलाइएगा, थोड़ा भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए, एकदम आपका बराबर होना चाहिए, ठीक है। क्या होना चाहिए, बिल्कुल एकदम बराबर होना चाहिए। तो बराबर यहाँ से हम मिलाते हैं, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ से इस तरह से आपको मिला लेना है, उसके बाद यहाँ से एक लकीर खींच देना है, ठीक है, एक लकीर इस तरह से खींच देना है, हो गया, कटना नहीं चाहिए। ये आपको ऐसे करके तीर बना देना है, ठीक है। और ये जो समीकरण था, इसमें समीकरण भी आपको लिखना है। तो ये समीकरण पहला वाला था, तो यहाँ पर लिख दीजिएगा, ये जो बनाए हैं ये आपका हो गया x minus Y बराबर एक वाला, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए दूसरा आपका क्या है, दूसरा बॉक्स में आइए, x का मान चार, y बराबर जीरो, ध्यान दीजिए x का मान चार, तो x का मान चार यहाँ पर होगा, y बराबर जीरो, तो ये x अक्ष पर ही हो जाएगा। उसके बाद देखिए x का मान तीन, y का मान दो, x का मान तीन और y का मान कितना है दो, यानी फिर से इसी बिंदु पर आ गया, यानी कि ये बिंदु और ये बिंदु को अब की बार मिला देना है, ठीक है। आइए दोनों को हम मिला देते हैं, फिर उसके बाद आगे समझेंगे। देखिए यहाँ से आपको क्या करना है, इस तरह से मिलाना है, ठीक है, इस तरह से आपको मिला लेना है और लकीर खींच देना है, ठीक है। इस तरह से मिलाने के बाद आपको लकीर इस तरह से खींच देना है, हो गया, लकीर खींच दिए हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, ऊपर तीर बना देना है, नीचे भी आपको तीर बना देना है। और ये समीकरण आपका क्या था, समीकरण दूसरा था, ठीक है, ये समीकरण आपका क्या था, दूसरा समीकरण था, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर दूसरा समीकरण यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है, ये समीकरण आप लिख सकते हैं टू एक्स प्लस वाई बराबर आठ, ये लिख दिए हैं, बस आपका ग्राफ तैयार है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा जो दोनों रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं, तो यहाँ पर देखिए x का मान कितना है तीन और y का मान दो, तो यहाँ पर लिख दीजिएगा x बराबर x बराबर तीन और y बराबर दो, और ये आपका आंसर हो गया। और यहाँ से आप लोग पांच नंबर ले सकते हैं, एक भी नंबर एग्जामिनर नहीं काटेगा।
ये रहा तरीका ग्राफ बनाने का। उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। ग्राफ का जो है ना, हम तीन वीडियो बनाएंगे, ठीक है। एक वीडियो में हो सकता है आप लोग नहीं समझिएगा, इसका तीन वीडियो बनाएंगे, तीनों वीडियो देख लीजिएगा। पांच नंबर तो सौ परसेंट आपका रखा हुआ है और जैसे हम बताए हैं इसी तरह से आपको बनाना है एग्जाम हॉल में, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए हैं ग्राफ कैसे बनाया जाता है। तो जो स्टूडेंट नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, भूलिएगा नहीं, 16 फरवरी, ठीक है, क्योंकि 16 फरवरी को गणित के पेपर में 5 नंबर का ग्राफ बनाकर आना है दोस्तों, ठीक है ना। अगर हम बता दिए हैं तो आपको बनाकर आना ही आना है। चलिए, तो जो स्टूडेंट नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे का जो भी वीडियो हम बताएं वो आपके पास पहुंचता रहे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।